नमस्कार आप देख रहे हैं न्यू स्टूडियो उत्रखंड और मैं हूँ आपके साथ रिया कुमारी चुनावी महौल में जहां सभी प्रत्याश्य प्रचार पसार में लगे हैं वही खटीमा से आमाद्मी प्रत्याश्य एसेस कलेर ने घर कर जाकर जनता से जनसंपर किया वही रास्ते में जाते वक्त महिला को खेतों में काम करता देख उनसे रहा नहीं गया तो उन्हेंने खुद जाकर खेतों में खाट डाला और किसानों का साथ निभाने का वादा किया वहीं SS कलेर से हमारे समवदाता भुपेंद सिन ने खास बातशीत की क्लेर जी आपको ऐसा क्या लगा कि अपने खुद खेतों में खाट डालना शुरू कर दिया देखिए मैं उस गाउं से निकल ला था मैं उस गर पे बोर्ड मांगने गया तो लेडिज खाट डाल रही थी जूरिया मेर को ठीक नहीं लगा भी लेडिज खाट डाल रही है मैंने मेरे उस से का भी ओबी यजे आप मेरे को परमिशन दो तो मैं खाट डालता हूं उनको लगा मेरे को शेहां यह कौना वा मेरे को छुड़ाई जूरू हए कोई भी काम घुती हर तरग की खीति करनी आती है तो मेरे को मसूस हुज भी लेडिज खाट नहीं डालनी चा सबसे पहले जैसे ही वधान सभा का ग्राओ करा वो सबसे पहले आमादवीं पार्टी ने उत्राखणगा करा उसमें वो मेरे नितरत में हुआ सबसे ज्यादा कौर्मन्ट से और पुलिस से लट मैंने खाई क्योंकि संजे सिंग्जी ने सबसे पहले लोकसभा में वरोद करा था तो हमें अदेश आया भी ऐसे ऐसे कनून पास हो गया जबके किसी कसान को पता भी नहीं था उनके साथ क्या हो गया आप उतिहास उठा के देखिए सबसे पह का साथ दिया बीजली पानी जो भी उनको जिस तरह की समस्या है वो करी हम कसान हैं कसान के साथ हैं हम कसान का साथ देते रहेंगे मैं वोशी करूंगा भी उत्राखंड के कसानों की एक समस्या का आने वाले समय में सरकार बंदी तो हल करके तो बिलकुल यह हमारे था साथ एक एसेस कलेर जी जो की आम आदमी पार्टी से प्रत्याशियां खटीमा से बने रही है न्यूज स्टूडियो के साथ उत्तुरा खंड के मुद्धे रोजगार से कामगार तक परिटन से परवतों तक सत्ता के गलियारों से हर गाव की गलियों तक तन धारों की कलम से आम आदमी के हितों तक और भी होगा बहुत कुछ देव भूमी से जुड़ा देव भूमी के बारे में देव भूमी के वासियों के साथ सिर्फ न्यूज स्टूडियो उत्राखंड पर खबर उत्राखंड की